डियर स्टुदेंट्स वेलकम तो गेट अकेडमी सो आर यू कन्फूस्ट पीडी जीडी वीओडी आर लाइव मीन्स रिकॉड़ेड लाइव सो सर यह चार ओप्शन्स हमें मिल रहे हो थोड़ा सा कन्फूजन हो रहा है समझ भी निया रहा है कि विच ओप्शन वी शुड़ आपको अपना सिंपल सा सजेशन दे देता हूं ठीक है सो गेट एक्जाम के लिए अगर आप गेट अकेडमी का कोर्स देखते हैं तो आपको चार मोड ऑप्शन्स पॉसिबल है पीडी जीडी वीओडी रिकॉड़ेड लाइव सो उसमें से अपना सजेशन मैं आपको दे द मिनिमल प्राइजेस पे अविलेबल है कौन-कौन से मोड की अगर मैं बात करूं तो यह आप देख सकते हैं पीडी जीडी वीओडी रिकॉड़ेड लाइफ ठीक है जैसे आप इस बॉक्स को क्लिक करेंगे जैसे आप गेट कोर्स को लेने जाएंगे इस बॉक्स को क्लिक कर सकते हैं सो मेरा सजेशन होगा वी ओडी वीडियो ऑन डिमांड क्यों यह सजेशन होगा देखिए मोस्ट सिंपल तो यूज चैसे आप नेट्फिक्स या अमेजन प्राइम देखते हैं सो आप डिसाइड करते हैं कि आज मैं इस वेब सीरीज का इस सीजन का यह एपिसोड द बढ़ना है वह बन बाइवन कंप्लीट करते जाएंगे ठीक है तो यहां पर आपको एंड्रोइड और विंडोस दोनों का ही एप्लिकेशन मिलता है तो यह आप विंडोस में देख सकते हैं ठीक है आप अगर घर में है अपने कंफर्ट में है तो आप बड़ी स्क्रीन पर देख सकते हैं आप मान लिजे कि डेली जाते हैं कॉलेज तो आते जाते समय अगर आपके हाथ में मोबाइल फोन है आप उस समय को यूज करना चाहते हैं या कहीं भी आप किसी भी वीजन से ट्रेव आप देख सके तो घर के वाइफाई से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं बाहर जब जाएंगे तो बिना इंटरनेट यूज की आप जस्ट इसको प्ले करके बिना इंटरनेट के भी ऑफ लाइन देख सकते ऑफलाइन डाउनलोड की फैसिलिटी एंड्रॉइड वाले तो यह बात है कि वीओडी इंटरनेट से चलने वाला कोर्स है और अगर आपके घर में वाइफाई है या मोबाइल फॉर में बेसिक भी है अब आप इसको बोलेंगे सार हम चेक कैसे करें तो सिंपल सा है आप एक मिनिट के अंदर आप इसको चेक कर सकते हैं कैसे चेक करना है यह वो बता देता हूं फिर वापस यहां पर आ जाओंगा मैं आप डेटेकरेटमी की वेबसाइट पर जाएंगे ठीक है अगर आपके पास यह नहीं लिया है आपने अभी तक क्या आप चेक करना चाहते हैं अच्छा इसमें दोनों चीजें आप हमारे एप्लिकेशन को भी चेक कर सकते हैं कि कैसे देखते हैं वीडियो उसमें हाना अगर आप कंटेंट की क्वालिटी भी देखना चाहते हैं दोनों के लिए यह आपका लर्निंग एप के नाम से जो है यह हमारा वियोडी एप है यह प्ले स्टोर का लिंक है जो की एंडॉइड एप एंडॉइड मो और यह मेध हैं इससा निव अपना घर सकते हैं और हमारे एप्लिकेशन की क्वालिटी मेरिए एक शैड्ड कर सकते हैं तो यह आपका है सिंपल सा मेरा सजेशन है कि आप कुछ अगर समझ भी नहीं आ रहे तो सिंपल वियोडी है में लिए देखिए पैंड्राइव और जी ड्राइव स्पेशली उनके लिए है जिन लोकेशन में अगर इंटरनेट का इशू है अब बिना इंटरनेट के ही पढ़ना चाहते हैं तो आपको 1TP का筆इस्य को नोट सायदा है तो यह इसकी खासियत है कि बिना इंटरनेटि कुछ यह सες होते जहां पर इंटरनेट का ही इसूं है तो यह हो सकता है जी ड्राइव में भी अगर आपने एक बार डाउन्लोड कर दिया ऍसमें इंटरनेटर भी और बेंस ऑडिसली distintos Android version में आप कुछ offline downloading कर सकते हैं और बाकि आपको दोनों मतलब यह PD और जो GD है वो only system के लिए बनाया गया है whereas VOD जो है वो आपका Android और Windows दोनों में ही चलता है ठीक है तो आप जब भी अपना course चूस करेंगे तो यहां से आप अपना subscription को याद से चेक कर लिजिएगा 25 चाहिए कि 2060 चाहिए और यह आपका English है ठीक है चलिए अब अगर मैं आपको live class के बारे में बताओं तो live class भी ऐसा ही है Windows Android दोनों में आपको मिलेगा ठीक है difference इतना है recorded live library में इसको मैं क्लिक करके भी आपको लिखा देता हूं सो यहां पर आपको मिलती है recorded live library देखिए recorded live तो recorded live का मतलब है कि पहले जो live classes हुई है उसी का recorded version या recorded library आपके लिए अविलिबल है आपको अगर यह comfortable होता है तो आप इसमें भी जा सकते हैं otherwise keep it simple आप बिलकुल VOD चूज कीजिए थोड़ा सा भी basic net connection है और net connection basic जब मैं बोल रहा हूं तो मैंने आपको डेमो भी बता दिया है आप application भी देख सकते हैं जो basic available internet connection है आपके पास आप उसके तुरू डेमो लेक्चर सकते हैं आपको पता चल जाएगा कि आपको कैसा है वो आपके जो भी internet connection में है वो चल रहा है नहीं चल रहा है कोई भी डिक्कत नहीं आएगी सिंपल होता है तो मेरा सजेशन आप बिलकुल भी योडी पर जाएए ठीक है रिकॉर्डड लाइव भी अच्छा है बट रिकॉर्डड लाइव में क्यूंकि चो लाइव क्लास वी दी उसकी रिकॉर्डड वर्जिन है तो interaction between teacher and students is there जिसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है जोड़ी में ऐसा को interaction नहीं होगा सीरे जब आप lecture चालू करेंगे आपको topic दिखेगा I mean teacher आपको topic explain करेंगा फिर उसके question solve कर वाएगा इसमें आपका syllabus complete हो जाएगा interaction as such नहीं होगा जैसा कि recorded live में होगा क्योंकि वह actual class की recording है जब students class attend कर रहे थे so this is a simple difference between recorded live and यह जो आपका recorded course है ठीक है so my suggestion आप बिलकुल VOD पे जाएए and कोई problem नहीं आएगे आपको ठीक है so I hope this video was useful to you अगर आपके और भी कुछ queries है so बिलकुल आप comment box पे लिखिएगा मैं अपने अगले sessions में उन questions को cover करने की कोशिश करूँगा thank you